क्लियर कट मामला है कि हमको मुसलमान का वोट लेना है। हालांकि पटना सिटी के क्षेत्र में या अन्य क्षेत्र में वो उनका अच्छा जनाधार है, बहुत मीठा बोलते हैं, बहुत मार्मिक बातें बोलते हैं, तबीयत खराब है तो ज़्यादा नहीं बोलते हैं, अंबेडकर की बात करते हैं, सफाई कर्मी की बात करते हैं, एक तरह से कॉम्बिनेशन बनाने की बात करते हैं कि एकदम अननोन महिला घर में जो है वो आलू काट रही थी सब्जी बनाने के लिए, बोले अफजल इमाम को जानते हैं? एकदम जानते हैं, उन्होंने तो मेरा वेतन बढ़ाया था। तो ये ग्राउंड का वोटर है, वो दूसरे ओर थे और ये हम अलग उनसे खबर कर रहे थे, क्योंकि हम लोग अलग खबर करते ही हैं, कैंडिडेट चल जाता है उसके बाद हम लोग पूछते हैं, क्योंकि कैंडिडेट के सामने बहुत लोग हामी भर देते हैं कि इन्हीं को दे रहे हैं। एकदम फैक्चुअल बातें वो बोली कि नहीं, हम जब थे तो हमको नियमित किया गया, अट्ठारह सौ ऐसे लोग थे जिनको एक तरह से परमानेंट किया गया और मुसलमान भी एकजुट हैं और बहुत क्लियर कट इनका फंडा है। मुसलमान बस्ती में जा रहे हैं, मुसलमान बस्ती में बैन, बड़ा बैनर लगा हुआ है और पटना में सबसे बड़ा बैनर लगा हुआ है, इनकम टैक्स के पास पटना में सबसे बड़ा बैनर जो है इन्हीं का लगा हुआ है।
Afzal Imam का है।
महजबी इनकी जो पत्नी है वो शायद चौदह या कितना नंबर पे हैं, वो चौदह नंबर पे है शायद, उनका जो सिंबल है मेज छाप। और वो आराम से हम कहें तो जो और जो प्रत्याशी हैं उनके अनुसार या उनके विपरीत देखा जाए तो इनका पलड़ा उन लोग से ज़्यादा भारी लग रहा है। पटना सिटी या वो जो पटना साहिब का क्षेत्र है या जो पूरा यहाँ से सब्जी बाग से जो चालू हो जाता है, शुरू हो जाता है बांकीपुर तक क्षेत्र तक, या जहाँ जो मुसलमान बस्तियाँ हैं खास करके ज़्यादा, हर जगह पे इनका जनाधार ज़्यादा है। तो अफजल इमाम काफ़ी मजबूत हैं मेयर प्रत्याशी के रूप में। हाँ, ये उनका व्यवहार सबसे अच्छा है, वोट वो व्यवहार के कारण ही अच्छा ला रहे हैं और कोर तो उनका मजबूत है ही, लेकिन उनके वाणी के चलते, उनके बोली के चलते सारे समाज के लोग उनको वोट करेंगे और उनके लिए वोट मांग भी रहे हैं।
पटना के मेयर चुनाव में अगर कोई ऐसा एक प्रत्याशी है जिसको जीत, जिसके जीत को लेकर सारे लोग संशय में हैं और उनको लग रहा है कि ये आदमी बिल्कुल निकल सकता है, तो वो आदमी है अफजल इमाम। अफजल इमाम की पत्नी पटना पटना की मेयर कैंडिडेट हैं और अफजल इमाम का जो कोर वोट बैंक होता है उसके बारे में जब आपको अभी सनी जी बताएंगे तो आपके होश फाख्ता हो जाएंगे। अगर सिर्फ हम लोग उस कोर वोट बैंक को मानकर चले तो अफजल इमाम अभी से ही पटना के मेयर बन चुके हैं, वो चुनाव जीत चुके हैं। लेकिन वही बात है, जब तक लोकतंत्र में चुनाव हो ना जाए, वोट ना पड़ जाए और वोटों की गिनती ना हो जाए, तब तक आप किसी को जीता हुआ नहीं मान सकते हैं। लेकिन सनी ने ग्राउंड पर जो देखा वो यही साबित करता है कि अफजल इमाम पक्का वो कैंडिडेट हैं जो मतलब जीत के घोड़े आप पैसा लगा सकते हैं इन पर।
हाँ, एकदम आराम से तीन लाख मुसलमान वोट हैं और डेढ़ लाख पोल होता है। हम आपको आंकड़ा बताएं कि डेढ़ लाख पौने दो लाख जो लाएगा आराम से जीत जाएगा। और डेढ़ लाख में इन इनसे हो सकता है कि कोई पाँच दस हज़ार जो है ना इस क्षेत्र का, पटना सिटी या इधर का क्षेत्र का, दीघा को छोड़ देते हैं, इस क्षेत्र का वोट जो है उनसे कोई छीन ले।
हम्म। हम्म।
एक मुश्त, और वो ज़्यादा फोकस भी किसी और जाति पे नहीं कर रहे हैं।
कर भी नहीं रहे हैं, उनका क्लियर है।
वो सीधे, हाँ, क्लियर कट मामला है कि हमको मुसलमान का वोट लेना है। हालांकि पटना सिटी के क्षेत्र में या अन्य क्षेत्र में वो उनका अच्छा जनाधार है, बहुत मीठा बोलते हैं, बहुत मार्मिक बातें बोलते हैं, तबीयत खराब है तो ज़्यादा नहीं बोलते हैं। अंबेडकर की बात करते हैं, सफाई कर्मी की बात करते हैं, एक तरह से कॉम्बिनेशन बनाने की बात करते हैं कि मुस्लिम और दलित का जो है एक तरह से गठजोड़ हो जाए और वो सीट आराम से निकल जाए। सफाई कर्मी के मोहल्ले में जब हम उनके साथ गए तो एकदम अननोन महिला घर में जो है वो आलू काट रही थी सब्जी बनाने के लिए। बोले अफजल इमाम को जानते हैं? एकदम जानते हैं, उन्होंने तो मेरा वेतन बढ़ाया था। तो ये ग्राउंड का वोटर है, वो दूसरे ओर थे और ये हम अलग उनसे खबर कर रहे थे, क्योंकि हम लोग अलग खबर करते ही हैं। कैंडिडेट चल जाता है उसके बाद हम लोग पूछते हैं, क्योंकि कैंडिडेट के सामने बहुत लोग हामी भर देते हैं कि इन्हीं को दे रहे हैं। एकदम फैक्चुअल बातें वो बोली कि नहीं, हम जब थे तो हमको नियमित किया गया, 1800 ऐसे लोग थे जिनको एक तरह से परमानेंट किया गया और उसके बाद उनका जो वेज था वो भी बढ़ाया गया। पहले कुछ 6000 या 7000 मिलता था, इनके आने के बाद जो है वो 11000 के करीब वेतन चालू हुआ था। तो पटना में अगर सफाई कर्मी ही आप पटना नगर निगम के जोड़ लीजिए, हम उनको मिला करके चल रहे हैं तो लगभग परमानेंट और जो डेली वेज पे हैं लगभग पंद्रह हज़ार हो जाता है। और पंद्रह इंटू जो है चार कर लीजिए, अगर एक घर में मिनिमम चार वोट तो होते ही हैं तो साठ हज़ार ऐसी हो गया।
साठ हजार।
और एक लाख डेढ़ लाख मुसलमान वोट है, डेढ़ लाख में हम एक लाख बीस रखते हैं, तीस इनका हटा देते हैं, फिर भी वो जो है वो एक लाख अस्सी हज़ार के करीब वोट हो गया। तो ये सीट इनके लिए और एक तरह से चल भी रहा है कि अफजल इमाम बहुत ही आसानी से जो है ये चुनाव निकाल लेंगे। दूसरी ओर और जो इनके सामने जो प्रत्याशी हैं या और भी जो प्रत्याशी हैं जो चल रहे हैं मैदान में, देखिए अंततः वोट जो है ना वो उसी पे आके रुकती है जिसके लिए बिहार फेमस है।
हम्म, जाति, धर्म,
हाँ वो हाँ वो यादव जो है वो यादव को ही देगा, नो डाउट। अब उसको कितनों खिला पिला दीजिए, खा पी लेगा, पैसा भी रख लेगा, आपका लिफाफा भी रख लेगा, चिकन चावल भी खा लेगा, लेकिन वोट वही देगा। कोई भी जात का लोग हो, कोई ऐसा नहीं है। जो भी लोग है, अगर राजपूत है तो अपना देख लेता है कि खोजता है कि कौन अमर है, लाला खोजता है कि कौन मेरा है, यादव खोजता है अच्छा आप मेरे हैं तब तो आप ही को जाएगा, आप निश्चिंत रहिए, आइए चाहे नहीं आइए, वोट हम आप ही को देते हैं। इसी प्रकार मुसलमान भी एकजुट हैं और बहुत क्लियर कट इनका फंडा है। मुसलमान बस्ती में जा रहे हैं, मुसलमान बस्ती में बैन, बड़ा बैनर लगा हुआ है और पटना में सबसे बड़ा बैनर लगा हुआ है। इनकम टैक्स के पास पटना में सबसे बड़ा बैनर जो है इन्हीं का लगा हुआ है।
अफजल इमाम का है।
महजबी इनकी जो पत्नी है वो शायद चौदह या कितना नंबर पे हैं, वो चौदह नंबर पे है शायद, उनका जो सिंबल है मेज छाप। और वो आराम से हम कहें तो जो और जो प्रत्याशी हैं उनके अनुसार या उनके विपरीत देखा जाए तो इनका पलड़ा उन लोग से ज़्यादा भारी लग रहा है वोट के अनुसार। हालांकि जो पो, पोल होगा या नहीं होगा ये चीज़ें हैं, क्योंकि ये जा रहे हैं तो ये लोगों को भी बता रहे हैं कि भैया पोल करना है, पीले रंग का बॉक्स होगा उसमें चौदह नंबर पर बटन दबाना है। और हम लोग को भी बताना चाहिए कि जो भी वोटर हैं, जो मेयर के प्रत्याशी होंगे, उनके पीले रंग का जो है बॉक्स होगा वहीं पे जाके आपको जो है वोट गिराना है, चाहे आप किसी भी लोगों को दे। तो एक तरह से क्लियर कट फंडा है। दूसरी ओर जहाँ भी जा रहे हैं तो अंबेडकर का जिक्र कर रहे हैं और पढ़े लिखे इंसान हैं तो बहुत मतलब लॉजिक वाली बातें बोलते हैं, ज़्यादा भाषण नहीं देते हैं। ये भी नहीं बोलते हैं कि हम कुछ करेंगे या हम ये वादा कर रहे हैं। आप हमको जिताइए, तीन बार के मेयर रह चुके हैं और हमने आपको पहले ही बताया था कि मात्र चार मुस्लिम वार्ड पार्षद और उसके बावजूद जो है लगभग पचपन इक्यावन का समर्थन पाना, ये अपने आप में एक बड़ी बात है, उनकी व्यवहारिकता है।
बड़ी बात।
और चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, पटना सिटी या वो जो पटना साहिब का क्षेत्र है या जो पूरा यहाँ से सब्जी बाग से जो चालू हो जाता है, शुरू हो जाता है बांकीपुर तक क्षेत्र तक, या जहाँ जो मुसलमान बस्तियाँ हैं खास करके ज़्यादा, हर जगह पे इनका जनाधार ज़्यादा है। तो अफजल इमाम काफ़ी मजबूत हैं मेयर प्रत्याशी के रूप में।
उनके घर में घुसेंगे तो अंदर तेजस्वी यादव और लालू यादव की फोटो लगी है, इसका फायदा होगा?
हाँ। होगा, लेकिन हमने फिर आपको कहा कि महागठबंधन का कोई वोट एक तरफ नहीं जा रहा है, वोट जो है वो प्रत्याशी के अनुसार और प्रत्याशी के जात देख करके वो बढ़ जा रहा है।
हम्म।
महागठबंधन के ही लोग हैं, अगर आप महागठबंधन में कार्यकर्ता हैं कि भाई हम कुशवाहा हैं तो आप सीधे मधु मंजरी को पकड़ लीजिएगा, आप महागठबंधन में यादव हैं तो आप सीधे पप्पू राय को पकड़ लीजिएगा, महागठबंधन में आप मुसलमान हैं तो आप अफजल इमाम को पकड़ लीजिएगा।
हम्म। हम्म।
बीजेपी में भी ऐसी आई है, अगर आप कायस्थ हैं तो आप माला सिन्हा को पकड़ लीजिएगा, अगर आप बनिया हैं तो आप सीता साहू को पकड़िएगा, शशि रस्तोगी भी वहाँ पे रेस में है। तो हर क्षेत्र का अलग अलग मुद्दा है।
हम्म।
ये महागठबंधन और भाजपा की लड़ाई नहीं है। और खास करके जो प्रत्याशी हैं, अगर सबसे वोकल प्रत्याशी अगर कहा जाए तो सब तो हैं, छः सात हैं, लेकिन जिनके बारे में जो मेयर रही हैं, सोचिए कि जब पत्रकार उनको दैनिक भास्कर वाला जब बुलाया तो वो अपने नहीं गई, अपने एक प्रतिनिधि को भेजी। सोचिए कि वो कितना वोकल रहती हैं और कितना वो काम कर पाती होंगी कि एक पत्रकार के सामने वो जब जहाँ सारा महिला प्रत्याशी आई हुई हैं, आप नहीं आते, अपने प्रतिनिधि को भेजती हैं, तो सोचिए कि हम और आप जाएंगे तो उस समय भी प्रतिनिधि ही आएगा कि नहीं नहीं मैडम से बात नहीं करना है, हमसे बात कीजिए। तो ये स्थिति पटना के मेयर की है। और नेहा सिंह राठौर ने एक गाना भी गाया है उनके लिए कि जेसीबी का तेल चोरी हो रहा है, क्या क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि जनता लोकतंत्र में मालिक है, जनता
कहा जाता है कि अफजल इमाम का व्यवहार हिंदू मुसलमान को देखकर बटता नहीं है और सबसे ज्यादा यही काम आएगा।
बढ़ता नहीं है। हाँ, ये उनका व्यवहार सबसे अच्छा है, वोट वो व्यवहार के कारण ही अच्छा ला रहे हैं और कोर तो उनका मजबूत है ही, लेकिन उनके वाणी के चलते, उनके बोली के चलते सारे समाज के लोग उनको वोट करेंगे और उनके लिए वोट मांग भी रहे हैं। लेकिन तीस तारीख को देखते हैं कि क्या होगा, क्योंकि हम लोग भी अनुमान लगा सकते हैं, हम लोग तो कोई पंडित जी हैं नहीं या गुरु जी हैं नहीं कि डिक्लेयर कर दें कि कौन जीत रहा है, और दूसरे पत्रकार की तरह भी नहीं है कि हम बता रहे हैं ये होने वाला है, ये हम लोग से होगा नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
अनुमानित आंकड़ा है, हो सकता है हम सच भी हों, हो सकता है हम गलत भी हों। हम लोग कुढ़नी पे विश्लेषण किए थे, सटीक बैठा था, लेकिन जहां अगर हमारा सटीक नहीं बैठेगा, हम लोग कान पकड़ के माफ़ी भी मांगेंगे कि हम लोग सटीक आंकड़ा नहीं निभा पाए या नहीं बता पाए।
हम्म।
क्लियर कट।
चलिए, बाकी हम हमारा काम था अंदाजा लगाना, हमने अंदाजा लगा लिया। जीत और हार का जो जिम्मा है वो जनता के जिम्मे है। जनता जिसको वोट देगी वो जीतेगा, जिसको वोट नहीं देगी वो हारेगा। बाकी जैसे जैसे अपडेट आते जाएगा हम आपको बताते जाएंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। सनी का विशेष आभार, ग्राउंड पर जाकर इतनी सारी जानकारियां इकट्ठा करके हमारे लिए लाते हैं ताकि हम लोग बैठकर आसानी से इस बात को डिस्कस करते हैं और आप तक पहुंचा देते हैं। धन्यवाद।